नमस्कार, वीएस किचन में आपका स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब अच्छे से होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी डिलीशियस सब्जियों से भरपूर पनीरी मिक्स वेज रेसिपी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने ले ली है कढ़ाई और गैस की फ्लेम कर दिया ऑन। इसमें मैंने दो चम्मच सरसों का तेल डाल दिया। आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। और एक छोटी चम्मच जीरा और टू पिंच हींग डाल के इन्हें हम तेल में थोड़ा सा भून लेंगे। तो देखिए हल्के से ही फ्राई हो गए हैं। तो मैंने इसमें एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च और पाँच से छः कलियाँ लहसुन की बारीक काट के डाल रखी हैं। आप चाहे तो इन्हें थोड़ा सा ग्रेट करके या इनकी पेस्ट बना के भी डाल सकते हैं। तो लीजिए हल्के से ब्राउन हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे बारीक कटा हुआ प्याज और इसे हम हल्का सॉफ्ट कर लेंगे। प्याज हमारा सॉफ्ट हो गया है तो मैंने इसमें एक चम्मच भर के डाल दिया है भुन पिसा धनिया पाउडर और एक चम्मच डाल दिया है रेड चिली पाउडर और हाफ़ टी स्पून डाल दिया है मैंने इसमें हल्दी पाउडर और इन सबको हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स गैस की फ्लेम को स्लो करके। तो लीजिए ये भुन गया तो मैंने इसमें तीन बड़े टमाटर ऐड कर दिए हैं और उसे मैंने इस मसाले में मिक्स कर लिया अच्छी तरह से, इस तरह से। और अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिए और इसे अच्छी तरह से मिक्स करके टमाटर के साथ और इसे हम ढक के चार से पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे पकने के लिए, जब तक कि हमारा टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। देखिए यहाँ पे जो टमाटर है उसने पानी छोड़ दिया है। हमने मसाला तब तक पकाना है जब तक ये पानी है जो सारा खुश्क ना हो जाए और ग्रेवी अच्छे से तेल ना छोड़ दे। तो यहाँ पे अब मैं ऐड कर दूँगी इसमें कसूरी मेथी। इसको हम हाथों से मसल के डालेंगे ताकि इसमें सब्जी में बहुत ही उम्दा टेस्ट आए इसका। तो लीजिए आप देख पा रहे हैं कि जो ये ग्रेवी है इसने तेल छोड़ दिया है। तो अब हम यहाँ पे ऐड कर देंगे एक शिमला मिर्च कटी हुई और ये गाजर, गोभी, आलू और मटर ये चीज़ ली है मैंने। इनको मैंने पाँच मिनट के लिए नमक डाल के पानी में थोड़ा सा बॉईल कर लिया था, क्योंकि मैं यहाँ पे सब्जियों को फ्राई नहीं कर रही हूँ। बिना फ्राई किए ही हम यहाँ पे बहुत ही टेस्टी मिक्स वेजिटेबल बनाएंगे। तो यहाँ पे इनको अच्छे से मिक्स कर दें आप, ताकि ये जो सारा मसाला है, ग्रेवी है, वो सारी सब्जियों पे अच्छे से कोट हो जाए। और इसे हम पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे। तो लीजिए अभी हम इनको चला के देखते हैं। बीच बीच में हमें देखना पड़ेगा ताकि सब्जियां नीचे ना लग जाएं। और हमने यहाँ पे इन्हें इसमें कोई पानी ऐड नहीं किया, क्योंकि जो ये सब्जियां हैं ये सारा पानी अपने आप ही छोड़ देंगी।
तो देखिए आप देख पा रहे हैं इन सब्जियों ने, गाजर ने, गोभी ने अपना पानी छोड़ दिया है और इसी पानी में ये सब्जियाँ कुक हो जाएंगी अच्छे से। जी हम आलू को काट के देखते हैं। देखिए आलू हमारे सॉफ्ट हो गए हैं, पर हम इसे एक मिनट के लिए और छोड़ेंगे। और यहाँ पे देखिए सब्जी पहले से अच्छे से मैश हो गई है। अगर आप खड़ी खड़ी सब्जी खाना चाहते हैं थोड़ी सी, या सब्जी को मैश करके खाना चाहते हैं तो उसी हिसाब से आप इसे कुक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच गरम मसाला, क्योंकि सब्जी हमारी कुक हो गई है इसलिए यहाँ पे हम गरम मसाला ऐड कर देंगे और इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो लीजिए अब मैं ऐड कर दूँगी इसमें पनीर। यहाँ पे पनीर को मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है, या आप हाथ के साथ भी इसको मैश कर सकते हैं, क्योंकि मैं इसे पनीर के पीस ना डाल के इस तरह से इसका भुर्जी टाइप डाल रही हूँ ताकि पनीर जो है बहुत ही थिक ग्रेवी और बहुत ही टेस्टी बनेगा इस तरह से। तो इसे मैं कर दूँगी मिक्स और इसे दो मिनट के लिए छोड़ देंगे हम, ताकि पनीर के अंदर तक भी जो है सारे मसाले का टेस्ट चला जाए। तो लीजिए सब्जी हमारी बिल्कुल रेडी है। ऊपर से मैं हरा धनिया डाल रही हूँ और इसे कर देंगे मिक्स हम। देखिए कितने फटाफट बहुत ही ईजी तरीके से हमारी ये पनीरी मिक्स वेज बन के रेडी हो गई। इसे मैं कर रही हूँ सर्व प्लेट में। आप चाहे तो यहाँ पे मलाई भी डाल सकते हैं, क्रीम भी डाल सकते हैं, पर मैं ऊपर से इसको गार्निश कर रही हूँ क्रीम के साथ।
और देखिए हमने कितनी आसान और सिंपल तरीके से ये कितनी टेस्टी पनीरी मिक्स वेज रेडी कर ली है। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि रेसिपी कैसी लगी। और वीडियो देखने के लिए thank you.